जैशी किशना दोस्तों बियसरा फैमिली में आपका स्वागत है आप ये उपाय अवश्य करें यकीन मानी है आपको पितर दोस्ते मुक्ती अवश्य ही मिलेगी और आपके पितर आप से प्रसन अवश्य ही होंगे दोस्तों उसकी जानकारी देने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चनल सब्सक्राइब निकर रखा तो पित्रों का ध्यान करते हुए, आपको पीपल पर जल अवश्य अर्पित करना चाहिए। साथ ही 108 बार वहीं पर बैट कर आपको ओम पित्रभ्य नमा का 108 बार जाप करना चाहिए इससे हमारे पितर बहुत ही शीगर प्रसन होते हैं और पितर दोश से मुक्ती मिलती है साथ बार फीपल की प्रिक्रमा करते हूँ अकच्चा सूत अवश्य लपेटना चाहिए और साइकाल के समय पितरों के नाम से एक दीपक पीपल के वरिक्ष के नीचे अवश्य जलाना चाहिए अम आवस्या के दिन खीर अवश्य बनानी चाहिए उसका भोग लगाना चाहिए और पित्रों के नाम से भी खीर अवश्य निकालनी चाहिए आप किसी भी मंदिर में किसी भी ब्रहमन को दक्षिना रख कर दे सकते हैं इस दिन पित्रों के नाम से दानपून भी अवश्य करना चाहिए पित्रों के आशिवाद से आपकी जो मनो कामना है वो शीगर पूरी होगी साथ ही दोस्तों जो आपने खीर भोग लगाई है उसको भी साथ परिवार अवश्यक रहंड करना चाहिए जिससे की आपको पित्रों का अशिवाद प्राप्त हो अमावस्या पर बहुत ही सरवार सिद्योग बनारा गरहो का गोचर बहुत ही दुरलब योग बनारा साथ ही मंगलवार की दिन पढ़ने से भोमवती अमावस्या का विशेश महत बताया गया है और इस दिन देखे पांच भागिशाली राशियां ऐसी हैं जिनको बहुत ही आपको अपने पितरों का अश्रिबाद अवश्य ही प्राप्त होगा दोस्तों अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक शेयर जलू करें